कंटिन्यूस कास्टिंग जिसे स्ट्रेंड कास्टिंग भी कहा जाता है वो प्रक्रिया है जिसमें पिगली हुई धातु को एक सेमी फाइन बिलेट ग्लूम या स्लैप का आकार दिया जाता है और बाद में रोलिंग के लिए रोल किया जाता है तिगले रुए धातु को भटियों से सीडी में टैप किया जाता है लैडल को कास्टिंग मशीन के शीर्ष पर ले जाया जाता है गर्म धातु को एक पाइप के माध्यम से एक तुंडश में स्थानान तरित किया जाता है चंडश धातु के एक भंदार को कास्टिंग मशीन में मोल्ड के द्वारा जाने की अनुमती देता है जबकी लैडल्स को स्विच किया जाता है इस प्रकार गर्म धातु के बफर के रूप में कार्य किया जाता है साथ ही साथ प्रवा को सुचारू किया जाता है धातु